Welcome to all exam place. आज हम पढ़ेंगे सिग्नल सिस्टम में कन्वोल्यूशंस की कुछ प्रॉपर्टीज़ हैं जो कि वो देखेंगे, कम्युनिकेटिव प्रॉपर्टी, एसोसिएटिव और डिस्ट्रीब्यूटेड प्रॉपर्टी। इससे रिलेटेड क्वेश्चन भी देखेंगे, काफ़ी इंपॉर्टेंट है और काफ़ी ईजी है और काफ़ी कॉन्सेप्चुअल है। बाकी क्वेश्चन इससे आए हैं कुछ गेट में, वो देख लेते हैं। ES में क्वेश्चन इससे पूछे जाते हैं, ठीक है। तो कुछ वो क्वेश्चन देखेंगे और प्रॉपर्टीज़ का प्रिंसिपल देखेंगे। ओके, तो सबसे पहले हम देखेंगे पहली प्रॉपर्टी जो है commutative property. Commutative property सबको पता होती है क्या होती है, A into B equal to क्या होता है, B into A। अब ये convolution में अप्लाई होती है कि नहीं होती है वो देखते हैं। तो F T convolve S T equal to S T convolve F T, तो ये अप्लाई होती है। ओके, तो convolution में commutative property को फॉलो करता है, ठीक है, तो याद रखिएगा। अब एग्जाम्पल के तौर पे दो LTI system है। ओके, LTI system है दो, इसका रिस्पॉन्स आउटपुट है YT, इसका भी YT output, इसका इनपुट हमने दे दिया FT, system response ST, तो आउटपुट क्या होगा YT equal to क्या होगा FT convolve with ST। इसमें जैसे इसका अपोजिट है, इनपुट यहाँ पे ST है और सिस्टम रिस्पॉन्स है FT, क्या हो जाएगा ST convolve with FT। Okay, तो ये दोनों इक्वल होते हैं। ओके, और फॉर्मूला तो आपको पता ही है दोनों का क्या होता है, integral minus infinity to infinity F tau H T minus tau d tau. Okay, इस केस में क्या होगा, उल्टा हो जाएगा, यहाँ पे क्या हो जाएगा H tau F T minus tau d tau. Okay, तो ये दोनों प्रॉपर्टी को फॉलो करते हैं। ओके, चलिए अब इसमें मैं कुछ प्रॉपर्टी बताऊंगा, वो देख लेते हैं क्या है। जैसे dy upon dt हमें निकालना है, तो ft convolve with हम क्या कर सकते हैं, dh by dt कर सकते हैं, और dy upon dt को हम क्या कर सकते हैं, ht convolve with df by dt कर सकते हैं। ओके, तो ये प्रॉपर्टी आप याद रखिएगा, कुछ न्यूमेरिकल आएंगे उसमें इसको यूज़ कर सकते हैं, हम उससे सॉल्व कर सकते हैं। ओके, ये हो गया, ये तो एक ऑर्डर का डिफरेंशिएशन किया, हम सेकेंड ऑर्डर का भी कर सकते हैं, वो देख लेते हैं। तो देखिए नेक्स्ट है d square by d t square को हम करेंगे तो हम इसको इस टाइप से भी सॉल्व कर सकते हैं, F t convolve with d square S by d t square, और या फिर उसका just opposite d square f by d t square convolve with h t, या दोनों को एक एक बार डिफ्रेंशिएट कर दिया और उनका convolution कर दिया, ठीक है। इस टाइप से सॉल्व कर सकते हैं। तो चाहे कितने भी डिग्री का हो तो फॉर्मूला उसके लिए ये है, यूनिवर्सल फार्मूला। एन डिग्री है तो इसकी एम डिग्री, इसकी आर डिग्री है, तो दोनों का सम जो रहेगा वो जो होगा। ओके, तो ये फॉर्मूला यूज होते हैं कुछ क्वेश्चन में। मैं आपको एक क्वेश्चन दूंगा तो आप अगर हो सके तो खुद सॉल्व करके देखिएगा, ठीक है। तो देखिए क्वेश्चन है, बोल रहा है find second derivative of response of continuous LTI system, और उसके इनपुट दिया हुआ, इम्पल्स रिस्पॉन्स दिया है। देखिए इनपुट में क्या है, एक ट्रायंगुलर पल्स है -1 to 1 तक की, एम्पलीट्यूड 1 है, और इम्पल्स रिस्पॉन्स दिया है 2 to 4 6 की ट्रायंगुलर पल्स है, एम्पलीट्यूड 2 है। तो इसको मैं आपको हिंट दे देता हूँ, आप सॉल्व करके देखिएगा। इसको आप तो दो तरीके से कर सकते हैं, ये बाई dt square हमको निकालना है, या तो आप क्या करें एफ टी को कन्वॉल्व करें d square h by d t square से, या तो जस्ट इसका अपोजिट करें, और या तो d f by d t convolve करें d h by d t से। ओके, और ये मैंने आपको पहले बता दिया, जब इसको हम डिफ्रेंशिएट करते हैं तो क्या बनती है ट्रायंगुलर पल्स और क्या होता है पूरा आपको पता ही है, तो वो तो आपने पूरा प्रीवियस वीडियो देखी ही होंगी, तो इसको आप सॉल्व करके देखिएगा। ओके, और फ्रेंड्स ये वीडियो पसंद आया हो तो प्लीज़ लाइक करें, शेयर करें और चैनल को सब्सक्राइब करें। नेक्स्ट वीडियो में मैं आपको डिस्ट्रीब्यूटेड प्रॉपर्टी और उससे रिलेटेड न्यूमेरिकल बताऊंगा और साथ में एसोसिएटिव प्रॉपर्टी भी बताऊंगा।